आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
GATTERMANN aldehyde reaction. GATTERMANN aldehyde reaction में क्या होता है कि बेंजीन और इसके डेरिवेटिव को रिएक्शन करवाते हैं किन के साथ, H C N plus H C L plus aluminium chloride, ठीक है। इस कॉम्बिनेशन, ये तीनों रिएजेंट्स के प्रेजेंस में इसके रिएक्शन करवाते हैं और हमें क्या मिलता है, बेंजल्डिहाइड एंड इसके सब्सटीट्यूटेड बेंजल्डिहाइड, या फिर बोल सकते हैं हम इसका क्या मिलेगा, सब्सटीट्यूटेड बेंजल्डिहाइड। ओके, चलिए अब देखते हैं कि रिएक्शन जो है वो कैसे प्रोसीड करती है। एक चीज़ और, हम HCN की प्लेस पे, HCN को हम किस एक चीज़ है जिसे रिप्लेस कर सकते हैं, HCN की बजाय हो सकता है कि आपने रिएक्शन में ZnCN2 भी यूज़ किया हुआ हो, सॉलिड ZnCN2, हम इसे भी यूज़ कर सकते हैं in the source of HCN का सोर्स यूज़ करने के लिए हम क्या ले सकते हैं यहाँ पे, ZnCN2, HCN in situ form हो जाएगा। Then ये फिर कहाँ पे फॉर्म होगा, इन सीटू फॉर्म हो जाएगा। स्टार्टिंग में आपने ZnCl2 अगर ऐड कर देते हो सॉलिड तब। ओके, अब रिएक्शन देखते हैं कि जो रिएक्शन है वो कैसे प्रोसीड करती है हमारी। सबसे पहले हम सिंपल एक बेंजीन लेके चलते हैं कि अगर बेंजीन है तब कैसे रिएक्शन होगी। बेंजीन है, रिएजेंट क्या क्या है इस रिएक्शन के, H C N plus H C L plus aluminium chloride, right. इस रिएक्शन में जो बीच में आपका इंटरमीडिएट जो कंपाउंड बनता है, इंटरमीडिएट क्या बनता है आपका वो देखिए, बेंजीन, बेंजीन से अटैच्ड है आपका C H double bond N H two positive और ये सी एल नेगेटिव। ये आपका क्या फॉर्म हो गया यहाँ पे, इंटरमीडिएट, जो कि है imine hydrochloride. Okay, imine hydrochloride. अब आपको क्या करना है, इमीन हाइड्रोक्लोराइड की अगर आप हाइड्रोलिसिस कर देते हैं, क्या करना है अब आपको इसकी हाइड्रोलिसिस, हाइड्रोलिसिस करेंगे तो यहाँ पे क्या फॉर्म हो जाएगा आपका, बेंजल्डिहाइड, बेंजीन सी एच ओ। अब देखिए मैंने आपको पहले भी बताया था कि जब हम इनकी हाइड्रोलिसिस करेंगे तो क्या होगा कि जो ये डबल बॉन्ड है, इस डबल बॉन्ड को आपको यहाँ से ब्रेक करना है और यहाँ पे क्या जाना है आपका डबल बॉन्ड, राइट। तो ये आपका क्या बन गया, बेंजल्डिहाइड। देखिए अभी जो हमने रिएक्शन की इसमें हमने बेंजीन लिया था, बट हमने कहा कि हम सब्सटीट्यूटेड बेंजीन भी ले सकते हैं। तो अभी एक एग्जांपल देखते हैं जिसमें हमने सब्सटीट्यूटेड बेंजीन ली और फिर देखते हैं कि हमारा क्या कंपाउंड फॉर्म होता है यहाँ पे, ठीक है। देखिए ये आपका है टोलिन लेते हैं हम यहाँ पे, टोलिन मतलब बेंजीन पे C H three toluene. Okay, reaction किसके साथ करानी है, H C N plus H C L plus aluminium trichloride right जब इसके साथ रिएक्शन करवाएँगे तो बीच में आपका क्या बनेगा? इमिन वाला हाइड्रोक्लोराइड जो कि आपका इंटरमीडिएट होगा। तो यहाँ पे जो आपका इंटरमीडिएट फॉर्म होगा वो क्या होगा? देखिए, ये एम ई ऊपर क्या बन जाएगा? C H double bond N H two positive right ये कंपाउंड बन गया अब आपका। अब आपको इस कंपाउंड की क्या करानी है यहाँ पे? हाइड्रोलिसिस राइट जब आप इसकी हाइड्रोलिसिस करवाएँगे हाइड्रोलिसिस कराने के बाद यहाँ पे आपका क्या बन जाएगा? ये benzene plus C H O plus M E okay ये आपका कंपाउंड बन गया और यहाँ पे आपका जो साइड प्रोडक्ट है वो क्या होगा? N H four C L okay तो यहाँ पे क्या हुआ? वही चीज़ की जो आपका डबल बॉन्ड था डबल बॉन्ड ब्रेक हो गया जब आपने हाइड्रोलिसिस कराई और यहाँ पे आ गया सी एच ओ तो ये थी आपकी GATTERMANN ALDEHYDE REACTION.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।